हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी YouTube channel Rohit Goswami law classes में। आज मैं आपको कराने वाला हूं आपके llb का वेरी इंपॉर्टेंट एक्टों में से एक, जिसका आपको था बहुत ही बेसब्री से इंतजार। उस एक्ट का नाम है आपका भारत का संवैधानिक एवं वैधानिक इतिहास, जिसे हम ऐसे भी नाम ले सकते हैं भारत का वैधानिक एवं संवैधानिक इतिहास, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं Indian legal and constitutional history, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था। आप कमेंट कर रहे थे, बहुत ज़्यादा यूट्यूब पर भी कमेंट कर रहे थे, व्हाट्सएप पे कमेंट कर रहे थे, सर हमारा Legal History कराओ, हमारा ये हुआ नहीं है। तो आज मैं आपके लिए कुछ शॉर्ट ट्रिक लेके आया हूं, क्योंकि यह वाला पेपर है बहुत ज़्यादा टफ। आपके इस टफ पेपर को आसान कैसे किया जाए, वो कौन से क्वेश्चन है जो आएंगे हमारे एग्जाम में, जो बनते हैं हमारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो उसके लिए मैंने बनाई है एक शॉर्ट सीरीज। वो शॉर्ट सीरीज है मेरे सेल्फ नोट्स। सेल्फ नोट्स के द्वारा मैंने आपको छोटे-छोटे पॉइंटों में आपको समझाया है जो आपके होने वाले हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उनकी मैंने एक कॉलम बना के आपको देने की कोशिश की है, जिससे आपको समझ में आ जाएगा। आप वैसे अगर इन पॉइंटों को याद करते तो आपको आसान नहीं था। मैंने उसके साथ एक एक एग्जाम्पल भी दिया है जिससे आप उसे आसानी से याद कर पाओ। और उम्मीद करूंगा जो मैं आपको ये वीडियो दे रहा हूं आपके Legal History पेपर के लिए 100% आपको कारगर साबित होगी। आप लाने वाले हो बहुत अच्छे नंबर अपने एग्जाम में। और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों में, फ्रेंडों में, अपने कॉलेज ग्रुप में, और ज्यादा से ज्यादा मात्रा में करो कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब। ठीक है, अब मैं आपको कराने वाला हूं आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो वीडियो, वीडियो को, वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि आपको मिलने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स। इसी के आधार पर कर पाओगे आप Legal History में अच्छा परफॉर्मेंस और लेके आओगे बहुत ही बेहतरीन नंबर। ज्यादा बात ना करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक पे, देखिए कंटिन्यू। यही हैं वो पॉइंट्स जिनके आधार पर आप Legal History में कर पाओगे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस। जैसा कि आप ऊपर देख रहे हो, जैसा कि हमारा यहाँ पे टॉपिक का जो नाम है संवैधानिक विकास के महत्वपूर्ण निर्णय। तो संवैधानिक विकास के महत्वपूर्ण निर्णय हमारा है सबसे इंपॉर्टेंट यही। इन्हीं पॉइंटों पे हमारे short, very short and long तीनों फॉर्मेट में यहीं से क्वेश्चन आने वाले हैं। आपको पहले मैं पूरी Legal History को आपके सामने रखना चाहता था। मेरे माइंड में ये आ नहीं रहा था कि मैं पूरी Legal History को आपको एक वीडियो में कैसे दूं।
जिसके आधार पर आप पहले तो अपनी Legal History को समझ पाओ कि है क्या Legal History, उसमें हमें पढ़ना क्या है, समझना क्या है। तो उसी के लिए मैंने एक बहुत ज़्यादा दिमाग लगाया, समझा, तो फिर मैंने एक नोट्स बनाए और मैंने सोचा कि मैं पूरी Legal History को इस तरह से मैं इनको प्रोवाइड कराऊं जिससे कि इनको एक क्लियर हो जाए कि हमारे एग्जाम में हमसे क्या-क्या पूछा जा सकता है, किन टॉपिकों पे बात की जाएगी। Legal History बहुत ही अटपटा सा हमको लगता है पढ़ने में, हिस्ट्री पढ़ते हैं तो थोड़ा अच्छा सा लगता है, लेकिन Legal History हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो कौन से वो पॉइंट हैं, क्या आने वाला है, ये समस्या हमारे पूरे क्वेश्चन में बने, सॉरी पूरे पेपर में बनी रहती। इसी का मैंने सॉल्यूशन निकाला और आपके लिए लेके आया बड़े ही मजेदार पॉइंट्स। तो आप इन्हें देखिएगा, मैंने कराए हैं आपको ओनली टेन पॉइंट और ये हैं टेन पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट क्योंकि इन्हीं पॉइंटों में से आएँगे आपके पेपर। हंड्रेड परसेंट एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो बेकार हो। और उन पॉइंटों को याद करने के लिए मैंने एक एक एग्जाम्पल इसमें डाला है, ठीक है ना। आप वीडियो को जरा भी काट कर नहीं देखिएगा, अगर आप वीडियो काट कर देखते हो तो आपका होने वाला है बहुत ज्यादा नुकसान। आपने काफी वीडियो देखी, आपने कट कट कर के काफी वीडियो को देखा होगा, काटी, थोड़ा आगे बढ़ा दिया आपने, आप आज तक जो भी करा सब चला, लेकिन अब ऐसा करोगे तो आप फंसने वाले हो बहुत ज्यादा, क्योंकि Legal History है अपने आप में बहुत ही डेंजर, ठीक है। डरा नहीं रहा हूं मैं, आपको बता रहा हूं, क्योंकि इसकी है लैंग्वेज बहुत ज्यादा बेकार। अगर इसे आप एक बार में समझ गए तो आपके माइंड में चिपक जाएगी, अगर इसे आप इग्नोर करके ये सोचोगे हो जाएगा तो ये करने वाली है आपको बहुत ज्यादा परेशान। तो देखते हैं इन पॉइंटों को और करेंगे अच्छे से तैयारी। याद कर लेना, रट लेना, लिख लिख के देखना इन पॉइंटों को, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम कराते हैं आपको आपके पॉइंट। पहला है हमारा regulating act, regulating act, very very important long क्वेश्चनों में से एक बनेगा। यहां से लॉन्ग क्वेश्चन आप नोट कर लीजिएगा। यहां से आएँगे आपके इंपोर्टेंट, ये वाला जो पॉइंट है दस पॉइंट कराए हैं, दस में से आप लेकर आने वाले हो बहुत ही अच्छे नंबर। हंड्रेड नंबर का पेपर होगा आपका, एक भी नंबर का पेपर आपके इन पॉइंटों से बाहर नहीं जाने वाला है। पहली बार तो ये सुन लेना। इन्हीं के ऊपर आएँगे आपके short, very short and long, तीनों फॉर्मेट में इन्हीं में से क्वेश्चन आएँगे। तो सबसे इंपोर्टेंट है जो हमारा regulating act. ये हमारा regulating act जो आया था, ये एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में हमारा आया था। इसको पूरा एक्सप्लेन करेंगे इन सभी पॉइंटों को आपकी अदर वीडियोस में। आपको बस एक दिखाना था Legal History है क्या, इसमें कौन से ऐसे पॉइंट हैं जिन पर हमें तैयारी करनी है, Legal History के अंदर ऐसा क्या है जो हमें पढ़ाया जा रहा है, तो उस पर पूरा एक बार नजर मारने के लिए दिए हैं मैंने, ये समझ लेना, ठीक है। तो हमारा सबसे ज्यादा regulating act सत्रह सौ तिहत्तर में हमारी भारत में आया था।
इस एक्ट के द्वारा हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है इसका, ठीक है। regulating act 1773 में क्या हुआ था? बंगाल में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी पहली बार। पहली बार बंगाल में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, जिसको बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट। उस समय का सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। तो ये पॉइंट है हमारा क्लियर होता है। regulating act 1773 याद करने के लिए डाला है मैंने इसमें एक बहुत ही अच्छा सा पॉइंट कि बंगाल में सर्वोच्च न्यायालय, एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सबसे पहले यहीं पे हुई थी। अब दूसरा पॉइंट है हमारा चार्टर एक्ट 1813। चार्टर एक्ट 1813, इस वाले एक्ट से हमारे ज्यादातर शॉर्ट और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं। वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और वेरी शॉर्ट बनते हैं। अगर हमारा लक ज्यादा अच्छा है तो लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। ये आया था 1813 में और इसको याद करना है कैसे, प्रथम बार शिक्षा पर, पहली बार शिक्षा पर प्रति वर्ष 1 लाख रुपए की व्यय व्याख्या की गई, व्यय करने की व्याख्या की गई। अब ये हमें पॉइंट याद रहेगा कि चार्टर एक्ट 1813 हमारे भारत में आया था, लागू हुआ था और उस एक्ट के अंदर बात की गई थी कि हम शिक्षा पर 1 लाख रुपए खर्च करेंगे प्रति वर्ष, एक साल में 1 लाख रुपए शिक्षा पर खर्च करेंगे, ठीक है। तो इससे याद रहेगा आपको चार्टर एक्ट ऐसा एक्ट था 1813 में आया था। उस एक्ट में ये जो इंपोर्टेंट बात ये थी जो हमारे लिए अच्छा था, किस लिए था, उसमें बोला गया था कि शिक्षा पर प्रति वर्ष 1 लाख रुपए खर्च होंगे। इसके आधार पर इसे आसानी से आप याद कर लोगे। थर्ड नंबर का जो हमारा पॉइंट है वो है चार्टर एक्ट 1833। चार्टर एक्ट 1833 इसमें क्या है, ये भी हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपका एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है मैं यहाँ पे लिख ही दूँ जो आपका इंपॉर्टेंट ना हो, बार बार कहने से बेटर है। वेरी इंपॉर्टेंट है ऑल, ठीक है। मैंने जो छांट कर आपको निकाले हैं ऑल इंपोर्टेंट निकाले हैं। मैं नहीं चाहता आप एग्जाम टाइम में आपका कोई भी एक भी मिनट, एक भी वीडियो आपको इरिटेट करे, आपका टाइम वेस्ट करे। मैं चाहता हूं आप 100% तैयारी करो, तो इसके लिए मैंने आपको इंपोर्टेंट ही दिया है सब कुछ। तो देखते हैं चार्टर एक्ट 1833, कंपनी का भारतीय व्यापार में एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। हमारे भारत में चार्टर एक्ट लगा था, ये सब अंग्रेजों ने लगाए थे, ठीक है ना। अंग्रेजों ने चार्टर एक्ट 1833 में भारत में लगाया, कंपनी का भारतीय व्यापार से एकाधिकार समाप्त कर दिया। ये एकाधिकार क्या है ये बताता हूं आपको मैं।
जब इंग्लैंड की कंपनी भारत में आई थी, अपना वर्चस्व जब भारत में बना लिया था, तो कंपनी को यह अधिकार था कि जो कार्य वो कंपनी कर रही है उसके अलावा कोई और कंपनी वो कार्य नहीं करेगी। ये हमको अधिकार है। जो कंपनी हमारा प्रोडक्ट बना रही है, जो कंपनी हमारा सामान बना रही है, जो व्यापार हम कर रहे हैं, इसके हमारे अलावा कोई भी इस व्यापार को नहीं करेगा। तो ये वाला जो इनका जो अधिकार था, इसको करा चार्टर एक्ट 1833 ने समाप्त, बॉयकॉट कर दिया कि आप हटो, अब ऐसा नहीं होगा, आप एकाधिकारी नहीं होगे, आपके अलावा कोई और भी इस तरीके के बिजनेस को कर सकता है, कोई और भी इस तरीके के व्यापार को कर सकता है। तो कंपनी का भारतीय व्यापार से, उन्होंने बोला था भारत में हम व्यापार करेंगे, तो व्यापार से एकाधिकार समाप्त कर दिया गया चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे तो याद करना भी चाहिए कि कंपनी का एकाधिकार किस एक्ट ने समाप्त किया था, तो आप बताना चार्टर एक्ट 1833 द्वारा। फोर्थ नंबर का पॉइंट आता है हमारा भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, इसमें क्या है ये थोड़ा सा हम समझते हैं। भारत पर शासन का अधिकार क्राउन को मिला अठारह सौ अट्ठावन में। जो क्राउन थे इंग्लैंड के, जो क्राउन प्रिंस थे, उनको भारत पर अधिकार मिला वो शासन करने का। आप जो भारत जाइए और वहां पर अपना शासन कीजिए। ये किसमें मिला था? अठारह सौ अट्ठावन में क्राउन को अधिकार, भारत पर शासन करने का अधिकार क्राउन को अठारह सौ अट्ठावन में भारत परिषद अधिनियम में मिला था। और आपको एक बात मैं बता दूं, ये है क्या, ये इंग्लैंड से एक आदेश आते थे, ये आदेश होते थे, इनके अंदर कुछ रूल्स होते थे, उनको फॉलो करना होता था। इन्हीं रूल्सों को हमने नाम दे दिया था उसी समय का कि regulating act आया है सत्रह सौ तिहत्तर में। इसमें क्या हुआ था, सर्वोच्च न्यायालय बना है। ये क्या है, ये चार्टर एक्ट 1833 में, इसमें एकाधिकार समाप्त कर दिया गया है। इस प्रकार के एक्ट आते थे, उनके वहां से आदेश पत्र आते थे, उनके नियम कायदा कानून वहां से इंग्लैंड से इधर आते थे। इसी प्रकार का फोर्थ नंबर का हमारा आया था भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। इसमें क्या था, भारत के ऊपर अधिकार जो था क्राउन प्रिंस का हो गया था। हालांकि आपको एक बात आपके लिए बता दूं, अगर आप नॉलेज बेस पर अगर पढ़ना चाहते हो तो एक्ट तो काफी आए थे, एक्ट काफी आए थे, लेकिन हमें अपने एग्जाम पर्पज के हिसाब से देखने हैं वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, और हमें कंपटीशन लेवल पर भी यही हमारे पॉइंट्स हमसे पूछे जाते हैं। अगर कोई आप में से लॉ का स्टूडेंट है और आप कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हो तो आपके साथ होने वाला है सोने पर सुहागा। एक तो आपकी लॉ की तैयारी, दूसरा मिलने वाला है आपको 100% कंपटीशन मटेरियल इसके साथ, ठीक है। फिफ्थ नंबर का पॉइंट है हमारा भारतीय परिषद अठारह सौ इकसठ।
फिफ्थ नंबर का पॉइंट है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। प्रथम बार विभागीय एवं मंत्रिमंडलीय प्रणाली की नींव रखी गई। पहली बार किसी विभाग की स्थापना हुई और मंत्रिमंडलीय मतलब मंत्रिमंडल की व्यवस्था की गई। ये कैसा, कब संभव हुआ था? ये संभव हुआ था भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के द्वारा कि भारत में विभागीय यानी कानूनी और मंत्रिमंडल की स्थापना की गई। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है हमारा पॉइंट भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। अठारह सौ बानवे में क्या हुआ था, ऐसी क्या घटना हुई थी, उसको आज हम अब हम बताते हैं। प्रथम बार विधान परिषद में बजट पर बहस करने का अधिकार मिला। विधान परिषद थी जो हमारे न्यायालय होते थे, उसमें जो परिषद होते थे, उसमें क्या बोला कि हम बजट पर जो हमारा प्रति वर्ष का जो बजट बनता है हम उस पर बहस कर पाएंगे। प्रथम बार यह घटना कब हुई थी? पहली बार अंग्रेज आए थे 1600 से पहले, और यह जो पहली बार घटना हुई थी कि हम बजट पर बात कर सकते हैं, बजट पर बहस कर सकते हैं, बजट के ऊपर हम न्यायालय में बोल सकते हैं। तो ये था भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बयानवे। ये सारे अधिकार अंग्रेजों को थे, ये किसी इंडियन को नहीं थे, पहले ये सुन लेना। भारतीय नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा भारतीय परिषद अधिनियम 1909। भारतीय परिषद 1909 आता है और इसमें क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की सुविधा। अंग्रेज जो भारत आए थे उन्होंने एक प्रणाली अपनाई और उन्होंने क्या करा, जो निर्वाचन होता था उसमें उन्होंने क्या बोल दिया, मुस्लिमों का अलग निर्वाचन होगा, हिंदुओं का अलग निर्वाचन होगा। ये है बहुत ही डीपली बात, इसके हम प्रॉपर बेस पर लॉन्ग क्वेश्चन के आधार पर वीडियो लेकर आएंगे। तो हमको करना है सिर्फ इसे याद। तो थोड़ा सा मैं समझा दिया है कि यहां पर क्या बोला गया था कि मुस्लिम जो है बहुमूल्य जो बहुसंख्यक हिंदू थे उनमें जो मुस्लिमों की संख्या कम थी, तो उनको क्या बोला कि इनको कैसे अपने अंडर में करा जाए, कैसे इनमें विवाद उत्पन्न कराया जाए। तो उन्होंने एक नियम निकाला कि मुस्लिम जो है अपना निर्वाचन अलग करेंगे, मुस्लिम जो अपनी वोट अलग डालेंगे, वो अपने अलग तरीके से अलग अपना प्रशासनिक अधिकारी चुनेंगे। तो ये हुआ था भारतीय परिषद अधिनियम 1909 में। तो ये हुआ था 1909 में, और इसमें क्या हुआ था, मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की सुविधा।
ये सिर्फ जो नियम लगा था 1909 में, ये सिर्फ भारतीयों में फूट डालने के लिए करा गया था। एट नंबर का हमारा पॉइंट है भारतीय परिषद अधिनियम 1919। भारतीय परिषद अधिनियम 1919, इसमें क्या हुआ था? भारत में एक नए अधिकारी भारतीय हाई कमिश्नर की नियुक्ति। भारत में एक नए अधिकारी भारतीय हाई कमिश्नर की नियुक्ति हुई थी और यह भी पहली बार ही हुआ था। तो यह है भारतीय परिषद अधिनियम 1919 में क्या हुआ था, एक हाई कमिश्नर की नियुक्ति हुई थी। इसके आधार पर आप याद कर लीजिएगा, 1919 में भारत में हुआ था हाई कमिश्नर की नियुक्ति। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है, नौवें नंबर का जो पॉइंट है आपके लिए है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सही है। जिस प्रकार हम सब्जी बनाते हैं, सब्जी में जो टेस्ट का काम हमारा नमक करता है, उसी प्रकार पूरे Legal History में हमारा जो टेस्ट जो है नमक का, कितनी भी अच्छी आप तैयारी कर लो सब्जी की, उसे बना लो, कितनी भी उसमें अच्छे से अच्छे आइटम डाल दो, कितने कितने भी अच्छे से उसे पका लो, कुछ भी कर लो, अगर हमने नमक नहीं डाला तो हमारी सब्जी बेकार, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हम Legal History पढ़ रहे हैं और हमने नहीं पढ़ा भारतीय परिषद अधिनियम 1935, तो सब है बेकार, क्योंकि भारतीय परिषद 1935 के नियम आज तक हमारे भारत में, हमारे भारतीय संविधान में अपनी छाप छोड़कर बैठे हैं, ठीक है। तो ये है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके लिए जितना इंपॉर्टेंट बोला जाए इतना कम है। और एक बात मैं आपको बता दूं, Legal History के पेपर में अगर आपके 10 साल के पेपर उठाए जाएं तो आपका 7 बार ये क्वेश्चन आया है। पिछले प्रीवियस ईयर के पेपरों को मैंने सर्च करा है, देखा है, 10 साल में 7 बार यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि यह क्वेश्चन आपका 20 नंबर में पूछा जाता है। लॉन्ग क्वेश्चन में अक्सर यह क्वेश्चन आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चनों में से एक है। और इसमें हुए थे बहुत ज्यादा कार्य, तो पढ़ते हैं ज्यादा समय न गवाते हुए। भारतीय परिषद अधिनियम 1935, केंद्र ने द्वैध शासन की व्यवस्था, केंद्र में द्वैध शासन की व्यवस्था, यहां पे न हो गया था, यहां पे करना है हमें मैं। केंद्र में हमने, उन्होंने क्या करा था, केंद्र में डबल सरकार बना दी, द्वैध शासन की व्यवस्था कर दी गई, दो प्रकार के शासन लगा दिए गए।
जैसे केंद्र और राज्य होते थे उन दोनों को देखने के लिए। ये सब बाद की बातें हैं, ये हम डिस्कशन करेंगे बाद में। अभी हमें सिर्फ इसको समझना है कि Legal History हमारी है क्या, पूरी Legal History के अंदर आने वाला है क्या, जिससे हम अपना हॉल वे में अपनी Legal History को समझ पाए, हमारा दिमाग भटके नहीं और हम कर पाए अपने पेपर की बेहतरीन सी तैयारी। एक तो था केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था कर दी, दूसरा क्या था, प्रांतीय स्वायत्तता की व्यवस्था कर दी, तीसरा था सांप्रदायिक निर्वाचन का अधिकार। मैंने बोला था ना सांप्रदायिक निर्वाचन का अधिकार, इन्होंने सांप्रदायिकता इतनी हमारे भारत में फैला दी थी कि लोग आपस में ही एक दूसरे से जलने कटने और लड़ाई करने लगे थे। बहुत ज्यादा नफरत इन लोगों ने फैला दी थी। हम हिंदू मुसलमान कभी इतने लड़ते नहीं थे, बड़े प्यार से रहते थे, लेकिन अंग्रेज जब से हमारे देश में आए इन्होंने इतनी एक दूसरे के प्रति घृणा उत्पन्न कर दी बहुत ज्यादा, और इन्होंने एक रूल और बना दिया, सांप्रदायिक निर्वाचन का अधिकार कर दिया। सांप्रदायिक मतलब धर्म के आधार पर। दूसरा था हरिजनों, हरिजनों का भारतीय ईसाइयों का एंग्लो इंडियन को भी दिया गया। मतलब ये जो अधिकार था अलग-अलग निर्वाचन का, ये हरिजनों को, यानी जो देखो हमारे भारत को इन्होंने किस तरह से अलग करा, हमारे अंदर किस तरह से फूट डाली। देखो पहले इन्होंने निर्वाचन करा सांप्रदायिकता के आधार पर, धर्म के आधार पर निर्वाचन होगा, सिख अलग करेंगे, ईसाई अलग करेंगे, हिंदू अलग करेंगे, मुसलमान अलग करेंगे। ये पहले तो इन्होंने ये कर दिया। फिर इन्होंने एक नई चीज और निकाली, मुसलमानों में शिया अलग करेंगे, सुन्नी अलग करेंगे, उनमें एक नई चीज एक और बो दी। फिर ईसाइयों में भी एक नया सिस्टम कर दिया कि उच्च वर्ग अलग करेंगे, निम्न वर्ग अलग करेंगे। और हिंदुओं में क्या कर दिया कि जो एससी थे हमारे, जो एससी वर्ग से आते थे, उनको हरिजन बोल दिया गया कि हरिजन अपना निर्वाचन अलग करेंगे और हिंदू जो अलग करेंगे। हिंदुओं को हरिजन और हिंदू शब्द में इन्होंने बांट दिया। जो हमारे जो गरीब तबके के लोग थे उनको इन्होंने हरिजन कहकर हमसे अलग कर दिया। एससी जाति का मतलब जानते हो आपको? एससी जाति कोई हमारी बस वैसी जाति नहीं है। एससी का मतलब होता है जो लोग गरीब होते हैं, जिनके पास उपलब्ध साधन नहीं होते हैं, जिनको हमें सही तरीके से पहले सुविधा नहीं मिल पाई थी, जिसकी वजह से वो आज आर्थिक स्थिति से जूझ रहे हों। एससी का मतलब वो होता था कि इनको ज्यादा अधिकार दिए जाएं, ये हमारे लेवल पे आ जाएं। लेकिन उन्होंने क्या करा, उन्होंने हिंदुओं को बांटना शुरू कर दिया कि भाई ये हिंदू हैं, अब अगर ये एक साथ रहे तो ये हम पे राज करेंगे, ये तो हमें यहाँ से भारत से भगा देंगे। और ये 1935 की बात, बात थी जब भारत में एकता बहुत ज्यादा हो गई थी। भारत के अंदर धर्म नाम की ये चीज समाप्त होने वाली थी कि हिंदू मुस्लिम मुस्लिम तो बौद्ध सिख जैन ऐसी सब सिस्टम खत्म होने वाले थे। तो इन्होंने एक नया रूल अपनाया था कि भारतीयों को बांटें हम।
उसीलिए हमारे हिंदुओं को इन्होंने हरिजन में अलग ट्रांसलेट कर दिया कि अब ये जो हमारे अलग जो एससी कास्ट हैं, इनको हरिजन बोलो, हिंदू मत बोलो। भारतीय ईसाइयों को, एंग्लो इंडियनों को भी ये अधिकार दिया गया। ठीक है तो ये जो है 1935 का अधिनियम इतना इंपॉर्टेंट है हमारे स्टडी के लिए, इसी से पता चलता है कि अंग्रेजों ने हमारे देश में क्या क्या करा। कुछ 1935 की इतनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आज तक हमारे देश में लागू हैं, जिनसे हम बंधे हुए हैं। जब हमारे देश जब हमारा देश आजाद हुआ था तो उस समय हमारे पास कोई संविधान नहीं था, जब हमारे पास कोई एक बेहतरीन रूल नहीं थे, तो उसी के आधार पर जो हमारे अंग्रेज रूल फॉलो करते आ रहे थे वो ही चलते आए और वो ही हमारे संविधान में एक्सेप्ट कर लिए गए। ये है 1935। ये है बहुत बड़ी कहानी, बता नहीं सकते, बयान नहीं कर सकते। अगर हम बताने लगे तो भाई काफी ज्यादा टाइम हो जाएगा। तो हमें याद करना है भारतीय परिषद अधिनियम। आप ये भी कर सकते हो कि इन्होंने भारत को बांटा या इन्होंने द्वैत शासन की व्यवस्था की या सांप्रदायिक निर्वाचन किए, ईसाइयों, हरिजनों, भारतीयों को निर्वाचन का अलग अधिकार दिया, इसके आधार पर भी याद कर सकते हो। टेन नंबर का जो है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को पूर्ण स्वतंत्रता मिली। जब हम एक हो गए, हमने इनकी नीतियों को समझ लिया, हम एकजुट हो गए और हमने अंग्रेजों को मारी लात और इनको करा देश से बाहर और हमको मिली आजादी। आजादी मिली थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को और हमारा तिरंगा लहरा गया। ठीक है, तो ये थे हमारे इंपोर्टेंट टेन पॉइंट जिन पर हमारी है पूरी Legal History डिपेंड करती है, इसी के ऊपर रखी हुई है। ये हैं हमारे महत्वपूर्ण पॉइंट्स। उम्मीद करता हूं इन पॉइंटों को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। आपने अभी तक कितनी भी वीडियो देखी हो, काट काट कर देखी हो, स्किप कर कर देखी हो, ना देखी हो, चल जाएगा। अगर आप नहीं देखते हो ये वीडियो तो आप करने वाले हो Legal History के पेपर को बेकार, क्योंकि आप समझ ही नहीं पाओगे कि Legal History में होने वाला क्या है, आने वाला क्या है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो ज्यादा से ज्यादा मात्रा में कमेंट करो। बहुत कम कमेंट करते हो, बहुत कम लाइक करते हो, ठीक है ना। आप अगर कमेंट करोगे, लाइक करोगे तो मेरा भी मन करेगा आपके लिए बहुत ज्यादा ज्यादा वीडियो बनाऊं और आपको बहुत अच्छे से नंबर दिलवाऊं, ठीक है। आपने वीडियो को अंत तक देखा, आपने मुझे बहुत अच्छे से सुना है, उसके लिए धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।